सभी पशुपालकों का हार्दिक स्वागत है YouTube channel veterinary FarmSutra में। इस चैनल का मुख्य उद्देश्य है एजुकेटिंग पशुपालक, मतलब पशुपालकों को शिक्षित करना, जहां पर हम सिखाते हैं नई तकनीक का उपयोग कर पशुपालन को कैसे एक सक्सेसफुल बिजनेस बनाया जा सकता है। तो चलो आज का हमारा विषय है खुरपका मुहपका रोग। हमें इस रोग के बारे में क्यों जानना है? क्योंकि ये पशुपालकों का भारी आर्थिक नुकसान करता है। सबसे पहले तो पशु की उत्पादन क्षमता कम होती है। गाय और भैंसों में दूध का उत्पादन कम होता है। भारत में पशुपालकों का इस रोग से जो नुकसान हो रहा है वो ज्यादातर दूध उत्पादन में कमी के कारण होता है। मुहपका खुरपका रोग ठीक होने के बाद वापस उसी दूध उत्पादन क्षमता को हासिल करना पशुओं के लिए कठिन है। खेती के काम करने के लिए जिन पशुओं का उपयोग किया जाता है उनकी कार्य क्षमता कम होती है, क्योंकि इस रोग से पशुओं को लंगड़ापन आ जाता है और लंगड़ापन आने के कारण अगर गाय और भैंस की बात करें तो दूध का उत्पादन भी कम होता है। ऐसे पशुओं से आने वाला कोई भी उत्पाद मनुष्य सेवन के लिए सुरक्षित नहीं होता, इसीलिए उसे फेंकना पड़ता है या उसका निर्जंतुकीकरण करना पड़ता है, जैसे कि दूध। मांस के लिए जिन पशुओं को रखा जाता है जैसे बकरी, सुअर, उनके मांस की गुणवत्ता पर बुरा प्रभाव पड़ता है और इसी कारण उनके मांस को मार्केट में उतनी कीमत नहीं मिल पाती। पशुओं की प्रजनन क्षमता पर भी इस रोग का बुरा प्रभाव होता है। अभी इन सब चीजों को देख के तो आपको समझ में आया ही होगा खुरपका मुहपका रोग का नॉलेज होना, उसका ज्ञान होना हर पशुपालक के लिए कितना जरूरी है। पशुपालक भाइयों और बहनों, क्या आपको पता है खुरपका मुहपका रोग किन पशुओं में होता है? जिन पशुओं को हम पाल रहे हैं उसमें से गाय, भैंस, बकरी, भेड़, सुअर, ऊंट, इन पशुओं में ये रोग होता है। इन सभी पशुओं में गाय इस रोग के लिए अति संवेदनशील है। उसमें भी ये रोग देसी गाय की तुलना में संकर पशुओं में ज्यादा दिखाई देता है। खुरपका मुहपका रोग वायरस से होने वाला है। ये रोग अत्यधिक संक्रामक रोग है और बहुत तीव्र गति से बढ़ता है, इसीलिए इस रोग में रुग्ण दर सौ प्रतिशत है और मृत्यु दर एक प्रतिशत। मृत्यु का दर युवा पशुओं में ज्यादा है। युवा पशुओं का मृत्यु होना भी पशुपालक के लिए भारी आर्थिक नुकसान है। तो चलिए अभी हम जानेंगे खुरपका मुहपका रोग में क्या लक्षण है। रोग की शुरुआत में पशुओं का बुखार एक सौ चार से लेके एक सौ छह डिग्री फ़ारेनहाइट तक होता है, मतलब बहुत ज्यादा बुखार आता है पशुओं को। पशुओं में तापमान किस प्रकार से लिया जाता है इस विषय पर भी हमने वीडियो बनाया हुआ है, उसे चेक करना ना भूले। उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। पशु के शरीर के विविध भागों में छाले पड़ते हैं, जैसे कि जीभ, तालू, मसूड़े, नाक में, थुथुन, थन पर तथा खुरों के बीच में।
इस रोग की अगली स्टेज में तापमान थोड़ा कम होने लगता है और कुछ समय के बाद ये छाले फूटते हैं और उसमें से गाढ़ा पानी निकलता है और उस जगह पर जो त्वचा है वो कटी हुई लगती है। पशुओं की भूख कम होती है, छालों से दर्द होने की वजह से पशु खाना पीना छोड़ देते हैं। इस रोग में पशुओं का वजन कम होता है और वो वापस आने में महीने निकल जाते हैं। मुंह से लार टिपकती रहती है और ये लार बहुत ज्यादा मात्रा में होती है और लसलसी होती है। अभी आप यहाँ पे देख ही रहे हैं, देखिए लार कितनी ज्यादा जा रही है। छालों की वजह से पशु चारा नहीं खा पाते हैं और उनका जुगाली करना भी बंद हो जाता है। खुरों के बीच में छाले पड़ने के कारण पशु को चलने में समस्या आती है। पैरों में पड़े ये छाले जो है वो आगे चलकर घाव बनते हैं और उसमें कीड़े भी पड़ने लगते हैं। गाभन पशुओं की बात करें तो उनमें गर्भपात होने की भी संभावना होती है। कुछ दिनों के बाद क्या होता है कि ये जो छाले हैं ये पीले भूरे रंग के हो जाते हैं और वहाँ की त्वचा धीरे धीरे ठीक होने लगती है और अभी थोड़ा दर्द कम होने की वजह से पशु भी खाने लगता है। आंचल और टीट पर जो छाले थे उनकी वजह से आगे चलकर थनैला रोग हो सकता है, जिसे हम मैस्टाइटिस बोलते हैं, और ये ज्यादातर दुधारू पशुओं में ही दिखाई देता है। जैसा मैंने आपको पहले भी बताया कि युवा पशुओं में, मतलब बच्चों में, खासकर बकरी और सुअर के बच्चों में मृत्यु का दर ज्यादा है, क्योंकि इनमें तीव्र डायरिया जैसे लक्षण दिखाई देते हैं और उस डायरिया की वजह से उनकी मृत्यु हो जाती है। इन सभी चीजों से सारांश यही निकलता है कि अगर पशुओं में ज्यादा बुखार है, छाले हैं, लार का गिरना तथा लंगड़ना, ऐसे लक्षण अगर आपको दिखाई देते हैं तो पशु को मुहपका खुरपका हो सकता है, ऐसा समझ लीजिए और अपने पशु डॉक्टर को जल्द से जल्द सूचना दे दीजिए। तो चलिए अब हम वीडियो की महत्वपूर्ण पड़ाव की तरफ चलते हैं। इस रोग को रोका कैसे जा सकता है, इस विषय को हम दो भागों में देखेंगे। ये रोग आने से पहले आप क्या कर सकते हो और रोग आने के बाद क्या करें। तो चलो देखते हैं रोग आने से पहले क्या करें, मतलब हम किन चीजों का पालन करेंगे तो इस रोग को रोक सकते हैं। Prevention is better than cure, मतलब कि रोकथाम इलाज से बेहतर है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए हमें साल में दो बार छह महीने के अंतराल से पशुओं को इस रोग का टीका लगाना है। गाय, भैंस तथा बकरी भेड़ के टीकाकरण के बारे में हमने वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, उसे देखना ना भूले। गाय और भैंस के बच्चों में ये टीका तीन महीने की उम्र से देना शुरू करना है। इसका बूस्टर डोज होता है जो पहले डोज के एक महीने के बाद लगाया जाता है और गाय और भैंस में ये टीका साल में दो बार लगता है, सितंबर और मार्च के महीने में छह महीने का अंतराल होता है। ये टीका लगाने के पंद्रह दिन के बाद रोग प्रतिकारक शक्ति स्थापित होती है जो छह से लेके आठ महीने तक रहती है। बकरी के बच्चों में भी ये टीका तीन महीने की उम्र से देना शुरू करना है, पर इनमें कोई बूस्टर डोज नहीं है। और बकरी और भेड़ में भी गाय और भैंस की तरह ही ये टीका साल में दो बार लगता है। सितंबर और मार्च के महीने में ये टीका हमें बकरी और भेड़ में लगाना है। सुअर की अगर बात करें तो सुअर के बच्चों में ये टीका दो महीने की उम्र से लगता है। इनमें भी कोई बूस्टर डोज नहीं है और सुअर में भी ये टीका साल में दो बार लगता है। इन दो टीकों के बीच में छह से लेके नौ महीने का अंतर होता है। टीका लगाने के पंद्रह दिन के बाद रोग प्रतिकारक शक्ति स्थापित होती है, जो चार से लेके छह महीने तक रहती है। टीकाकरण के साथ साथ आपको और कई चीजों का ध्यान रखना है। अगर आप कोई पशु बाहर से खरीदते हैं या पशु मेले में अपने किसी पशु को भेजते हैं तो पंद्रह से बीस दिन तक उसे अलग रखें। इन पंद्रह दिनों के क्वारंटाइन पीरियड में हमें उस पशु का निरीक्षण करना है। अगर पशु किसी भी प्रकार के कोई लक्षण नहीं दिखा रहा है तो आप उसे बाकी जानवरों में मिक्स करें। फार्म के प्रवेश द्वार पर फूट बाथ रखें। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये फार्म का प्रवेश द्वार है, एंट्रेंस गेट है और ऐसा ये फूट बाथ रखा बनाया हुआ है। फूट बाथ मतलब कि पानी में निर्जंतुकीकरण के रसायन डाले जाते हैं और फार्म पे आने और जाने वाला कोई भी मनुष्य इसमें पैर डुबो के जाता है। ये जो फूट बाथ आपको दिख रहा है, इसमें पानी है और उसमें फिनाइल डाला हुआ है। ये बाहर से आने वाले संक्रमण को रोकने के लिए किया जाता है। और एक बात का ध्यान आपको रखना है, जिस फार्म पे खुरपका मुहपका का रोग आया था उस फार्म से पशु खरीदते समय अपने पशु डॉक्टर की सलाह अवश्य ले। ऐसे फार्म से वीर्य तथा सांड हमें खरीदना ही नहीं है, क्योंकि वीर्य से भी ये रोग फैलता है। इस विषय की आखिरी टिप है, इस रोग को रोकने के लिए आप बोरैक्स 200 की 20 गोलियां हफ्ते में एक बार टीकाकरण होने तक पशुओं को खिलाएं। हमारा अगला और आज के टॉपिक का ये आखिरी विषय है, ये रोग आने के बाद क्या करें। अगर आपके फार्म पे किसी पशु को खुरपका मुहपका रोग होता है तो आप क्या कर सकते हैं। सबसे पहले तो रोगग्रस्त पशुओं को स्वस्थ पशुओं से अलग रखें, क्योंकि रोगग्रस्त पशुओं के संपर्क में आने की वजह से ये रोग हो सकता है। जिन पशुओं को रोग हुआ है उन पशुओं को चरने के लिए चरागाहों पर ना छोड़े, क्योंकि चरागाहों पे रोगग्रस्त पशुओं का संपर्क जो है वो स्वस्थ पशुओं के साथ आएगा और ये रोग ज्यादा फैलेगा। रोगग्रस्त पशुओं के संपर्क में फार्म का जो भी चीज आई है, जैसे आहार है, चारा है या फार्म की और कोई चीज हो सकती है, ये सब दूषित हो जाता है। तो इसलिए उन चीजों को अलग रखें या उसका निर्जंतुकीकरण कर ले। फार्म में तथा फार्म में हम जिन चीजों का उपयोग कर रहे हैं ऐसे सभी उपकरणों का हमें निर्जंतुकीकरण करना ही है। जैसे कि दूध निकालने के लिए जिन बर्तनों का उपयोग किया जाता है उन्हें वॉशिंग सोडा पानी में डाल के साफ करें। और एक चीज आप क्या कर सकते हैं कि फार्म में तथा फार्म के आजू बाजू के एरिया में चूना डालें। चूना का उपयोग भी बहुत अच्छा साबित हुआ है। रोगग्रस्त तथा स्वस्थ पशुओं का पानी का जो सोर्स है, जहाँ से ये लोग पानी पीते हैं, वो कृपया अलग अलग कर दें, क्योंकि रोगग्रस्त पशुओं से आने वाला कोई भी स्राव हो, जैसे मूत्र, दूध, गोबर या लार, सब संक्रमित होते हैं। तो ऐसी चीजों से क्या है कि ये रोग फैलता जाता है। रोगग्रस्त तथा स्वस्थ पशुओं के काम करने के लिए मजदूर अलग अलग होने चाहिए, ये बात का ध्यान रखिए आप। पर क्या है, बहुत बार हमें ये चीज प्रैक्टिकल नहीं होती है, तो पहले आप मजदूरों से स्वस्थ पशुओं के लिए काम करवा ले और उसके बाद उन्हें रोगग्रस्त पशुओं की तरफ भेजिए और वहाँ का काम होने के बाद उन्हें बताएं कि अपने कपड़े और जूते जो है वो वॉशिंग सोडा से साफ करें।
मुंह के घावों के लिए या छालों के लिए आपको क्या करना है, सुबह शाम इन घावों को फिटकरी के पानी से साफ करना है। पाँच ग्राम फिटकरी लीजिए एक लीटर पानी में। अगर आपके यहाँ पे फिटकरी नहीं है तो चलेगा, आप खाने के सोडे का भी उपयोग कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच खाने का सोडा दो लीटर पानी में डालें और उस मिश्रण से घाव को साफ करें। उसके बाद हमें क्या करना है, इस घाव पे बोरिक एसिड और ग्लिसरीन का मिश्रण बना के उसे लगाना है। अगर आपके पास बोरिक एसिड और ग्लिसरीन नहीं है तो घ, अपने घर में हल्दी होती है, हल्दी को बटर में डालें, उसका मिश्रण बनाएं और इन जख्मों पे लगा दें। इसी प्रकार से पैरों के छालों के लिए क्या करना है, पोटेशियम परमैंगनेट का सोल्यूशन बनाना है। यहाँ पे आप ये डिब्बा दिख रहे हैं, इस प्रकार का एक बॉक्स हमें मार्केट में मिलता है। ये पोटेशियम परमैंगनेट जो है वो क्रिस्टल फॉर्म में होता है। तो हमें क्या करना है, एक ग्राम पोटेशियम परमैंगनेट लेना है तीन लीटर पानी में, उसका सोल्यूशन बनाए, वो ऐसे नीले रंग का सोल्यूशन बनता है और इन जख्मों को फिर उस सोल्यूशन से साफ कर लें। और फिर फार्म पे अपने कोई जंतुनाशक मलम होता ही है, वो बाद में उसे लगा दें। कभी कभी क्या होता है, ये पैरों के छाले बढ़ते जाते हैं और इनमें कीड़े पड़ते हैं, तो उसके लिए हमें टर्पेंटाइन तेल का उपयोग करना है। कपास को टर्पेंटाइन तेल में डुबो के उस कपास को जख्मों पे रख देना है, तो थोड़े टाइम में ही कीड़े जो है वो बाहर निकल आते हैं। इसी के साथ साथ हमें पशु डॉक्टर की सलाह से एंटीबायोटिक्स और बाकी दवाई भी लगानी पड़ेगी। पशु अगर कमजोर होता है तो उसे ग्लूकोज भी लगाना पड़ेगा। अगर मादी पशुओं में खुरपका मुहपका रोग होता है तो उनका दूध जो है वो बच्चों को ना पिलाए, क्योंकि जैसे मैंने आपको पहले बताया रोगग्रस्त पशुओं के स्राव में ये वायरस होता है, तो अगर उनके माता का दूध उन्हें दिया जाएगा तो बच्चों में भी ये रोग होने की संभावना होती है। फार्म पे वाहनों का आवागमन कम करें, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। फार्म पे अलग अलग चीजों के लिए व्हीकल्स आते रहते हैं, जैसे कि चारे के लिए या फिर दूध के लिए, तो हमें इनका जो आवागमन है वो कम से कम करना है, क्योंकि ये भी दूषित होते हैं और रोग को एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं। इसमें वाहनों के पहिए ज्यादा महत्वपूर्ण है, इसलिए जैसे मैंने आपको बताया कि एंट्रेंस पे हमने फुट बाथ रखा है, तो उसी प्रकार से जब वाहन अंदर आ रहा है तो हमें क्या करना है कि उनके पहियों पे अगर हम निर्जंतुकीकरण दवाई का कोई स्प्रे डालते हैं तो वो अच्छा रहेगा। अभी तक हमने जिन लक्षणों को देखा है वो लक्षण अगर आपको अपने पशु में दिखाई देते हैं तो अपने पशु डॉक्टर को जल्द से जल्द सूचित करें। हम आशा करते हैं आपको ये विषय समझ में आया है। आपके पशुओं का खुरपका मुहपका रोग के लिए टीकाकरण और हमारी YouTube channel veterinary farmsutra को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और लाइक भी जरूर कीजिए। नीचे आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उसको भी दबा दें, ताकि हम हर हफ्ते पशुपालन से संबंधित एक विषय के साथ आ रहे हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलना चाहिए। आप और आपके पशु स्वस्थ रहे। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद। YouTube channel veterinary farmsutra को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और लाइक भी जरूर कीजिए। नीचे आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उसको भी दबा दें, ताकि हम हर हफ्ते पशुपालन से संबंधित एक विषय के साथ आ रहे हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलना चाहिए। आप और आपके पशु स्वस्थ रहे। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।